आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Groww App के बारे में। इस ऐप में हम किस तरीके से ट्रेडिंग करेंगे। अगर आप एक न्यू यूज़र है और आपने डीमैट अकाउंट ओपन करा है Groww App में, मगर आप ट्रेडिंग करना नहीं जानते हैं, तो मैं आज आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूं किस तरीके से आप Groww App में ट्रेडिंग करेंगे, किस तरीके से आप यहाँ पर शेयर बाय करेंगे एंड सेल करेंगे। अगर आप Groww App में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो पहले आपको यहाँ पर जानकारी होनी चाहिए कब यहाँ पर शेयर मार्केट ओपन होती है और कब यहाँ पर क्लोज होती है। सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पर शेयर मार्केट ओपन होती है और तीन बज के पंद्रह मिनट पर शेयर मार्केट क्लोज होती है। संडे और सैटरडे शेयर मार्केट पूरी तरह से क्लोज रहती है। उस दिन आप ना ही कोई शेयर बाय कर सकते हैं, ना ही कोई शेयर आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सेंसेक्स क्या होता है और निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर क्या होता है, इससे हमें किस बारे में जानकारी मिलती है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। और अगर आपने अभी तक Groww App में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करा है तो डीमैट अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। लिंक मैंने आपको नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पर क्लिक करके अगर अपना डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं तो सौ रुपये मिल जाएंगे आपको साइन अप बोनस के, जिन्हें आप ट्रेडिंग करने में यूज कर सकते हैं या फिर उन पैसों को आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम इस ऐप में किस तरीके से ट्रेडिंग करेंगे। Groww App को हम यहाँ पर सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करेंगे। Groww App को ओपन करने के बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे, हमें यहाँ पर इसका जो इंटरफेस है वो यहाँ पर हमें काफ़ी ईजी मिल जाता है। और अगर आप ऊपर देखेंगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं। नंबर वन पर आता है निफ्टी फिफ्टी, नंबर टू पे आता है सेंसेक्स। निफ्टी फिफ्टी में आपको इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनी मिल जाती है और सेंसेक्स में आपको इंडिया की टॉप थर्टी कंपनी मिल जाती है। यहीं से पता चलता है कि आज मार्केट अप गई है या फिर नीचे आई है। और अगर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर आपको मिलता है टॉप गेनर। यहाँ पर आपको वो कंपनी मिल जाएगी जो अभी के टाइम में काफ़ी इंक्रीज है, वो कंपनियां आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। अगर आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपको मिलती है स्टॉक न्यूज़। और अगर आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपको मिलते हैं टॉप लूजर, जो अभी के टाइम में काफ़ी नीचे गिरे हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। और अगर आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपको मिलता है वॉच लिस्ट। वॉच लिस्ट में आप यहाँ पर अपनी फेवरेट कंपनी को ऐड कर सकते हैं और we watch list में आप क्लिक करके यहाँ पर अपनी कंपनी को देख सकते हैं। जो कंपनी आपने यहाँ पर ऐड करी है वो कंपनी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस साइड में आपको कंपनी का नाम दिखाया जाएगा और इस साइड में आपको दिखाया जाएगा कंपनी के जो प्राइस यानी एक शेयर के जो प्राइस है वो आपको यहाँ पर दिखाए जाएंगे। अब बात करते हैं हम इस ऐप में ट्रेडिंग किस तरीके से करेंगे। अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो पहले आपको इस ऐप में कुछ पैसे ऐड करने हैं। जितने रुपए की आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं उतने रुपए आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। पैसे कैसे ऐड करते हैं, सिंपली आपको ऊपर प्रोफाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है अवेलेबल टू इन्वेस्ट। यहाँ पर आपको दिखाए जाएंगे जितने पैसे आपके अभी के टाइम में इस Groww App में हैं। और अगर आप पैसे ऐड करना चाहते हैं तो आपको ऐड मनी पे क्लिक करना है।
ऐड मनी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपना अमाउंट एंटर करेंगे। जितने रुपए आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पर ऐड करेंगे। और नीचे आपके सामने ऑप्शन आता है गूगल पे का, आप गूगल पे को सिलेक्ट करके पैसे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके सामने मोर ऑप्शन भी आते हैं, आप इनमें से भी किसी को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप पैसे ऐड करेंगे। नीचे हमारे सामने ऑप्शन आता है एंटर यूपीआई आईडी, हम यूपीआई आईडी को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम अपनी यूपीआई आईडी एंटर करेंगे, उसके बाद ऐड मनी पे क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन पे पे एक नोटिफिकेशन जाएगी, सिंपली आपको उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पैसे को पे कर देना है। जैसे पैसे आपके वहाँ से सक्सेसफुल पे हो जाते हैं उसके बाद वो पैसे आपके यहाँ पर आकर ऐड हो जाएंगे। फिर हम यहाँ से बैक करेंगे, क्योंकि मैं तो पैसे यहाँ पर ऐड नहीं करूँगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर पैसे ऐड कर कर रखे हैं। मैं अभी आपको इन्हीं पैसे से यहाँ पर ट्रेडिंग कर कर दिखाऊंगा। तो सिंपली अब हम यहाँ से बैक करेंगे। अब बात करते हैं हमें यहाँ पर अगर शेयर बाय करने और सेल करने हैं तो किस तरीके से करेंगे। शेयर बाय करने के लिए आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है सर्च का, आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं जो भी कंपनी के आप शेयर बाय करना चाहते हैं उस कंपनी का नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ टाटा मोटर्स के शेयर बाय करके। ये मैं सिर्फ आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, बाकी आप अपनी मर्जी से किसी भी कंपनी के शेयर को बाय कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर टाटा मोटर्स पर क्लिक करता हूँ। टाटा मोटर्स पर क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर अभी के टाइम में टाटा मोटर्स के एक स्टॉक की प्राइस है चार सौ सत्तानवे रुपये और कुछ पैसे की यहाँ पर प्राइस है। आज सुबह जब शेयर मार्केट ओपन हुई थी तो इसके प्राइस थे पाँच सौ बारह रुपये, मगर अभी के टाइम में इसके प्राइस यहाँ पर काफ़ी कम हो गए हैं। इसके प्राइस हो चुके हैं चार सौ चौरानवे रुपये। अब हमें अगर इस कंपनी के शेयर बाय करने हैं तो सिंपली हम बाय पे क्लिक करेंगे, मगर अब मैं इस कंपनी के शेयर बाय नहीं करूँगा क्योंकि मुझे लगता है इस और इसके प्राइस यहाँ पर और कम हो सकते हैं। तो अब मैं यहाँ से बैक करता हूँ। तो मैं यहाँ पर दूसरी कंपनी के स्टॉक को बाय करना चाहता हूँ, तो सिंपली मैं यहाँ पर कंपनी का नाम एंटर करूँगा। तो मैं यहाँ पर पी एन बी एंटर करता हूँ। तो मैं यहाँ पर पी एन बी एंटर करता हूँ। पी एन बी एंटर करने के बाद पंजाब नेशनल बैंक हमारे सामने आ जाएगा। अब हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाए जाएंगे इसके प्राइस। अभी के टाइम में एक स्टॉक के कितने प्राइस है वो आपको यहाँ पर दिखाए जाएंगे। और अगर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा चार्ट। यहाँ पर आप चार्ट देख सकते हैं और यहाँ पर आप एक दिन का चार्ट भी देख सकते हैं। यहाँ पर आप वन वीक का, वन मंथ का, वन ईयर का, थ्री ईयर का और फाइव ईयर का और ऑल चार्ट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आप नीचे आएंगे यहाँ पर आप इसका टोटल ओवरव्यू भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं परफॉर्मेंस कैसी परफॉर्मेंस है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और नीचे आपको दिखाया जाएगा अभी के टाइम में कितने लोग इस शेयर को बाय कर रहे हैं और कितने लोग यहाँ पर इस शेयर को सेल कर रहे हैं वो भी आपको यहाँ पर दिखाए जाएंगे। यहाँ पर आप एनालाइज एस्टिमेट देख सकते हैं। और अगर आप नीचे आएंगे यहाँ पर आप इनके फंडामेंटल्स भी चेक कर सकते हैं और यहाँ पर आप फाइनेंशियल भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगी। तो यहाँ पर अगर आप किसी भी कंपनी के स्टॉक को बाय करना चाहते हैं तो पहले आपको उस कंपनी के बारे में कंप्लीट research कर लेनी है, उसके बाद ही आपको उस कंपनी के स्टॉक को बाय करना है। कभी भी आपको किसी कहने पे स्टॉक बाय नहीं करना है, आपको अपने हिसाब से ही research करनी है उस स्टॉक के बारे में।
उसके बाद ही आपको उस स्टॉक को बाय करना है। तो यहाँ पर हम पंजाब नेशनल बैंक के स्टॉक को बाय करने वाले हैं। मैं आपको दिखाने वाला हूँ बस किस तरीके से आपको स्टॉक को बाय करना है। सिंपली अगर हम इस स्टॉक को बाय करना चाहते हैं तो हम बाय पे क्लिक करेंगे। बाय पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें दिखाएगा इस स्टॉक का प्राइस, कितना प्राइस अभी के टाइम में इस स्टॉक का है वो हमें यहाँ पर दिखाया जाएगा। और अगर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है टाइप। टाइप पे अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है इंट्राडे का, एक आता है डिलीवरी का। अगर आप यहाँ पर डिलीवरी में किसी भी स्टॉक को बाय करते हैं तो उसे फिर आप कभी भी सेल कर सकते हैं। जब आपको लगे कि भाई उस स्टॉक की प्राइस अभी के टाइम में इंक्रीज हुई है तो फिर आप उसे सेल कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि उसकी प्राइस नीचे गई है तो आप उसे होल्ड कर रख सकते हैं और जब आपको प्रॉफिट होता है जब भी आप सेल कर सकते हैं। नंबर टू पे ऑप्शन आता है इंट्राडे का। अगर आप इंट्राडे पे ट्रेड करते हैं तो यहाँ पर आपको लॉस भी हो सकता है और प्रॉफिट भी आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें आपको आज ही शेयर बाय करना है और आज ही तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले आपको सेल कर देना है। और नीचे हमारे सामने ऑप्शन आता है क्वांटिटी का। यहाँ पर हम अपनी क्वांटिटी एंटर करेंगे, जितनी क्वांटिटी में हमें ये शेयर यहाँ पर बाय करना है वो क्वांटिटी हम यहाँ पर एंटर करेंगे। और नीचे हमारा सामने ऑप्शन आता है प्राइस का, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारे सामने दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है लिमिट का, एक आता है मार्केट का। अगर आप मार्केट पे सेलेक्ट करते हैं, अभी के टाइम में जो मार्केट में प्राइस है एक शेयर का, यानी एक स्टॉक का जो प्राइस है उसी स्टॉक पे फिर आपको ये शेयर बाय करना है। अगर हम यहाँ पर कोई शेयर बाय कर रहे हैं और हमें लगता है इस शेयर की प्राइस यहाँ पर कुछ देर बाद या फिर कुछ घंटों बाद प्राइस नीचे आने वाली है, तो हम यहाँ पर लिमिट को सिलेक्ट करेंगे और जितनी प्राइस हमें लगती है कि इतनी नीचे इसकी प्राइस आने वाली है वो प्राइस हम यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर इस शेयर को बाय करेंगे। अगर आप यहाँ पर मार्केट पे बाय करते हैं तो मार्केट में जो प्राइस अभी के टाइम में है उसी प्राइस पे आपको ये शेयर यहाँ पर बाय करना है। और यहाँ पर हमने डिलीवरी पे सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर क्वांटिटी हमारी है टेन और प्राइस है हमारा यहाँ पर चौवालीस रुपये पचहत्तर रुपये से। अब हमें सिंपली बाय पे क्लिक करना है। बाय पे क्लिक करने के बाद ये ऑर्डर हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। और नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पर आप ऑर्डर्स की डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इस ऑर्डर्स की कंप्लीट डिटेल्स दिखाई जाएगी। तो सिंपली हमें करना है, पहले तो हमें यहाँ पर डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करने के बाद अब आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाए जाएंगे जो अभी आपने यहाँ पर शेयर बाय करे हैं वो शेयर आपको यहाँ पर दिखाए जाएंगे। और यहाँ पर आपको कितना प्रॉफिट हो रहा है और कितना आपको यहाँ पर लॉस हो रहा है वो भी आपको नीचे यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। अब अगर आपको इस स्टॉक की यहाँ पर डिटेल्स जाननी है तो सिंपली आपको ऑल ऑर्डर्स पे क्लिक करना है। ऑल ऑर्डर्स पे क्लिक करने के बाद जो अभी आपने शेयर बाय करे हैं सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप अपने इस स्टॉक की कंप्लीट डिटेल्स देख सकते हैं। और अगर आपको इसका चार्ट देखना है तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप इसका यहाँ पर चार्ट भी दे सकते हैं। यहाँ पर जो प्राइस के वो अप गए हैं या फिर नीचे गए हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमें यहाँ से बैक करना है। अब अगर हमें इन स्टॉक को यहाँ से सेल करना है तो सेल कैसे करेंगे, अब हम इस बारे में बात करते हैं। सिंपली पहले हमें डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें दिखाया जाएगा जो अभी स्टॉक हमने यहाँ पर बाय करे हैं। सिंपली हमें उस स्टॉक पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन हमारे सामने आते हैं, एक आता है सेल का, एक आता है बाय का। अगर आप सेल पे क्लिक करेंगे, सेल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप क्वांटिटी एंटर करेंगे, कितनी क्वांटिटी में आपने यहाँ पर शेयर बाय करे थे वो क्वांटिटी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। जो भी क्वांटिटी में आप यहाँ पर शेयर को सेल करना चाहते हैं उतनी क्वांटिटी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। नीचे आपके सामने ऑप्शन आता है प्राइस का। प्राइस पे अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है मार्केट का, एक आता है लिमिट का। अगर आप लिमिट पे इस शेयर को सेल करना चाहते हैं और आपको लगता है इस शेयर के प्राइस एक से दो घंटे बाद यहाँ पर बढ़ने वाली है तो वो लिमिट आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद आप इस शेयर को यहाँ पर सेल करेंगे। अगर आपको ये शेयर यहाँ पर मार्केट प्राइस पे सेल करना है तो सिंपली मार्केट पे क्लिक करेंगे। ऊपर आपको टाइप ऑर्डर पे डिलीवरी सेलेक्ट करना है, क्योंकि हमने ये शेयर यहाँ पर डिलीवरी पे ही बाय कराया तो डिलीवरी ही हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। नीचे हमारे सामने ऑप्शन आता है सेल का, सिंपली सेल पे क्लिक करेंगे। सेल पे क्लिक करने के बाद हम अपने स्टॉक को यहाँ पर सेल कर देंगे। तो यहाँ पर सेल सक्सेसफुल हो चुकी है और यहाँ पर आप ऑर्डर डिटेल्स पर क्लिक करके यहाँ पर डिटेल्स भी दे सकते हैं। तो नीचे हमारे सामने ऑप्शन आता है डन का, डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद अब अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो हमने यहाँ पर स्टॉक बाय करे थे वो यहाँ से सेल हो चुके हैं। अब अगर आप बैक आएंगे, बैक आने के बाद अगर आप यहाँ सबसे ऊपर देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है your sale amount is one it Y. यानी दोस्तों अगर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर डिटेल से लिखा हुआ है कि भाई अगर आप यहाँ पर किसी भी कंपनी के स्टॉक को बाय करते हैं, बाय करने के बाद जैसे ही आप उस स्टॉक को सेल करते हैं जितने भी प्राइस के वो स्टॉक थे उसकी जो 80% अमाउंट है वो तो आपको यहाँ पर इंस्टेंटली मिल जाता है, उसका जो 20% है वो मिलता है आपको यहाँ पर नेक्स्ट डे, यानी उससे अगले दिन आपको वो 20% ही मिल जाता है। उसके फिर 48 घंटे बाद ही आप उन पैसों को अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर पाएंगे। अब बात करते हैं हमने जो यहाँ पर पैसे कमाए हैं ट्रेडिंग कर कर उन्हें किस तरीके से बैंक अकाउंट में विड्रॉ करेंगे, इस बारे में अब हम यहाँ पर बात करते हैं। आपको सिंपली ऊपर क्लिक करना है प्रोफाइल पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऊपर आपके सामने ऑप्शन आता है अवेलेबल टू इन्वेस्ट, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे नीचे आपके सामने ऑप्शन आता है विड्रॉ का, विड्रॉ पे आपको क्लिक करना है। विड्रॉ पे क्लिक करने के बाद जितना बैलेंस आपका यहाँ पर विड्रॉ में अवेलेबल है वही बैलेंस आप यहाँ से विड्रॉ कर पाएंगे। अगर आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर हमारा बैलेंस सत्रह सौ निन्यानवे रुपये है, मगर ये विड्रॉ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आकर शो नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर आकर शो होने में इसे टाइम लगा करीबन 48 घंटे का या फिर 24 घंटे का। जैसे ही हमारा बैलेंस यहाँ पर आकर शो होता है तो जब भी हम उसे अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ करते हैं और पैसे हमारे आ जाते हैं 24 घंटे के अंदर।
जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, इस तरीके से आपको यहाँ पर ट्रेडिंग करनी है और इसी तरीके से आपको शेयर बाय करने एंड सेल कर देने हैं। और आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप यहाँ पर ट्रेडिंग कर कर पैसे कमाना चाहते हैं और किसी भी कंपनी के स्टॉक को बाय करते हैं, जिस कंपनी के आप स्टॉक बाय करेंगे उस कंपनी के बारे में पहले आपको सही कर कर research कर लेनी है, जब भी आपको उस कंपनी के स्टॉक को बाय करना है। अगर आप Groww app के एक न्यू यूज़र हैं और आपने पहले कभी भी ट्रेडिंग नहीं करी है और ट्रेडिंग के बारे में आपको कुछ जानकारी भी नहीं है, तो अगर आप यहाँ पर ट्रेड करेंगे तो फिर आपको यहाँ पर डिलीवरी पे ही ट्रेड करनी है। डिलीवरी पे अगर आप ट्रेड करते हैं तो वहाँ पर आपका प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, लॉस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर अगर आप आज शेयर बाय करेंगे तो फिर उसे आप कभी भी सेल कर सकते हैं। जब उस शेयर की प्राइस वहाँ पर इंक्रीज होती है तो फिर आप उस शेयर को सेल कर कर वहाँ पर प्रॉफिट कमा सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर इंट्राडे में ट्रेड करते हैं तो फिर आपको आज ही शेयर बाय करना है और आज ही तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले उस शेयर को सेल कर देना है। वहाँ पर आपके लॉस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो आप इंट्राडे को शुरू में ट्राई ना करें। शुरू में अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आप डिलीवरी को ही ट्राई करें। तो मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दे दी है किस तरीके से आप Groww app में ट्रेडिंग करेंगे, किस तरीके से बाय करेंगे एंड सेल करेंगे और किस तरीके से पैसे ऐड करेंगे। अभी भी आपका कोई सवाल है तो आप नीचे comment करना बिल्कुल ना भूलें। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं करा है तो लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही इस बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करा, जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिए। लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।